हेलो दोस्तों, welcome to my new blog video. तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, हमारे बहुत से भाइयों का कमेंट था कि पशु बाजार क्यों बंद हो रही हैं भारत की, और हमारे जो उत्तर प्रदेश में नारायणपुर पशु बाजार लगती है वो भी बंद हो चुकी है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि मैं देखिए यहाँ पे खड़ा हूँ, ये पीछे छोटा सा जंगल है और इधर नहर है जो कि बच्चे नहा रहे हैं। और इधर आपको दिखा दूं, ये दो ये देखिए दोस्तों, ये पीछे खेत है जो कि आज हमारे यहाँ बहुत दिनों बाद हल्की हल्की बारिश हुई है, जो कि हम लोग बहुत खुश हैं। बहुत दिन बाद बारिश हुई है, जो कि फसल एकदम सूख चुकी थी, उसमें भी हरियाली आ गई। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो बात करें दोस्तों उस virus के बारे में, तो उस virus का नाम है Lumpy virus. हाँ दोस्तों, Lumpy virus की वजह से हमारे भारत की बहुत से राज्यों की पशु बाजार बंद हो गई हैं। तो दोस्तों यह virus बहुत खतरनाक और जानलेवा है, पूरे भारत में बहुत तेज़ी से फैल रहा है। इसकी वजह से राज्य सरकार बंद कर दी है अपने स्टेट की पशु बाजार, जो कि हमारे स्टेट में नारायणपुर पशु बाजार है, वो भी बहुत बड़ा लगता है और बहुत से राज्यों से आते हैं लोग, वो भी पशु बाजार बंद हो गई। तो दोस्तों Lumpy virus के लक्षण के बारे में बात करें तो पशुओं के शरीर पर छाले जैसी गांठ पड़ जाना, उसके बाद मुंह से लार टपकना और दूध में भी कमी देखने को मिल रहा है। इसके उपचार के बारे में बात करें दोस्तों तो अभी तक कोई भी मार्केट में दवा उपलब्ध नहीं हो पाई है। और दोस्तों यह बहुत घातक एवं जानलेवा बीमारी है। जैसा कि आपको बता दूं कि गुजरात राज्य में तीन हज़ार पशुओं की मौत हो चुकी है और पंजाब राज्य में अभी तक पिछले हफ्ते की यह आंकड़ा है चार सौ पशुओं की मौत हो चुकी है इस बीमारी की वजह से। Lumpy virus एक संक्रामक बीमारी है, जो कि जिस तरह से हम पिछले दो साल से हाँ हमको कोरोना परेशान किया था और हम लोगों से दूरी बनाकर रहने के लिए आवश्यकता हो गया था, इसी प्रकार पशुओं में भी यह बीमारी फैल रही है। इसलिए राज्य सरकार अपने अपने राज्य में पाबंदी लगा दी है कि अदर स्टेट से पशु ना आए। उत्तर प्रदेश में अभी तो इसका कहर देखने को नहीं मिला है। उत्तर प्रदेश की सरकार पशु बाजार इसलिए बंद करवा दी क्योंकि जो नारायणपुर पशु बाजार है बहुत दूर दूर से व्यापारी आते हैं। इससे राज्य सरकार को डर था कि कहीं उसी में संक्रामक कोई पशु आ जाए और पूरे पशु को संक्रामक रोग है और फैल जाए, इसलिए दोस्तों राज्य सरकार को मजबूरन फैसला लेना पड़ा और इसको बंद करना पड़ा। 25 तारीख को हमारे यहाँ बाज़ार लगी थी पशु बाज़ार, तो उसका मैं वीडियो बनाया हूँ। अब शायद बाज़ार नहीं लगेंगी, इसलिए दोस्तों जैसे ही बाज़ारें खुलेंगी हमारी वीडियो तुरंत आती रहेंगी और भी कुछ इन्फॉर्मेशन देना रहेगा तो हम आपको वीडियो बना देंगे। यदि दोस्तों आपके पशुओं में ऐसा कुछ लक्षण दिखाई पड़ता है तो अपने नज़दीकी डॉक्टर का सलाह लें। और दोस्तों Lumpy virus से बचने के लिए आप अपने पशुओं को दिन में दो से तीन बार नहलाएं, वो भी नीम के पत्ते को उबालकर और फिटकरी को गर्म करके पानी से नहलाएं। इससे आपके पशुओं के त्वचा पे बहुत फ़ायदेमंद रहेगा और ऐसी कोई भी समस्या नहीं आएंगी। और यदि ऐसी कोई भी समस्या आपको दिखती है तो तुरंत अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें। दोस्तों यदि कोई मार्केट में दवा उपलब्ध होती है तो मैं उसकी जानकारी आपको तुरंत वीडियो बनाकर दे दूंगा। इसलिए दोस्तों हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। I hope आपको ये ब्लॉग पसंद आया होगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।